बुद्ध राजा का बेटा या किसान का बेटा कोगी हमें जो बच्पन से पड़ाया और लिखाया और बताया जा रहा है और वो जो मन मोह के तस्वीरे हमारे दिमाग में डाली जा रही है राजकुमार सिद्धार्ट और राजा शुद्धोधन करके जो हमें नाम बदले हुए बदाए जा रहे हैं ना तो वो राजा है ना वो राजकुमार है जो नाम है असली वो है सुद्धोधन कौन कहता है कि जो बुद्ध हैं वो पहले, बुद्ध से पहले राजा के बेटे रहें वो किसान के बेटे रहें, कसक के बेटे रहें, खेती रहें, खेत में काम कर रहें इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए कि भगवान बुद्ध होने से पहले किसान के बेटे रहे हैं भारत किसान के प्रधान का देश है किसान का बेटा बुद्ध बन जाए तो लोगों को जमा नहीं जिला नहीं और उसको जबर जस्ती राजा का और राजकुमार का बेटा घोसित करके और किसानों से दूर करने की पूरी की पूरी कोशिस जिन लोगों ने की है उन लोगों को पहचानी है कि क्यों उन्होंने नाम बदले और क्यों उन्होंने किसान के बेटे को राजा का बेटा कहके एक महल की एक राज महल की एक राजकुमार की स्रन नचना खड़ी कर दी चारों तरफ और कौन लोग हैं जो साहिते से छेड़ शाड़ कर रहे हैं ग्यारे साल की उमर में जो सिद्धत है नाम क्या है सिद्धत सिद्धार्थ संसका इतनाम है क्योंकि आधारे नहीं होता पाली के अंदर और वहाँ जो नाम है वो सिद्धार्थ नहीं है सिद्धत है सिद्धत का मतलब है सिद्ध कर दे यानि जो सफल कर दे जो काम को सफल करते उससे सिद्धत बोलते है और पिता का नाम क्या है सुद्धोदन यानि सुद्धोदन सुद्ध का मतलब होता है शे नहीं है से सुद्ध है सुद्धोदन सुद्ध माने विलकुल साफ प्योद और ओधन माने चावल बेसिकलिए पके हुए चावल भी होते हैं कच्छे चावल के लिए बोला जाता है तो सुद ओधन नाम है और भाई का नाम क्या है अमित ओधन यानि अमित ओधन अमित का मतलब है जो limitless यानि कि जिसके पास बहुत ज़्यदा प्रिचर मात्रा में ओधन माने चावल तो चावल प्रमुक है बेसिकलिए किसानों का सबसे बड़ी जो पैदावार है वहाँ पर चावल है और चावल को चावल नहीं बोलते हैं उसको तुंड़क बोलते हैं और और जो grain है और जो दाने हैं उनको बोलते हैं धाने धाई बोलते हैं बेसिकलिए धाई आई-आई करके आधा-ए यह पुराई धाई तो जो धाई है उसको धानने बोला गया है या धनने बोला गया है वो सबसे important चीज है जिसके पास जितने ज़्यादा धई जितने ज़्यादा ग्रेम उतना ज़्यादा वो धईवान या धईवन्तु या धईमान या धनवान या धानवान धान सब्ब बाद में आया है तुन्डग भी बोलते हैं उसको और भात भी बोलते हैं भात का मतलब है भात तो बोलते हैं भत माने जो होता है चावल होता है जो कहते हैं कि मैं बहन का भत भनने जा रहा हूं ये पुरानी परंपरा उस समय की बौद्धोकी या उस समय जो भगवान बुद्ध के जो मंसस थे उनकी सबकी रही है बत का मतलब है चावल देने जा रहा हूं यानि कि पुराने समय में चावल सबसे ज़्यादा important होते थे, बहन के यहाँ कोई function है, तो function होना है वहाँ चावल की खपा ज़्यादा है भाई के घर में, खेतों में ज़्यादा धान हुआ है वहाँ जरूत है, तो वो भत देने जा रहा है, धान देने जा रहा है धने देने जा रहा है, धहीं देने जा रहा है चावल देने जा रहा है, तुंडल देने जा रहा है ओधन देने जा रहा है तो उसको भात बनना बात में बूला गया ये भात की ये भत्त की पूरी कहानी रही तो यहाँ जो सुद्दोधन है या आमीदोधन है उनके नाम की पीछे चावल लगा हुआ है धान लगा हुआ है खेत में काम चला है सुद्दोधन का जो पूरा परिवार है बहुत महनती परिवार रहा है उन्होंने हार तोड़ तोड़के जंगल हटा-ठा के बहुत सारे खेत बनाए पहले खेत ऐसी बनते थे कोई लिखत पलत तो होती नहीं थी और प्रेकरदी ने खेत अपने आप त्यार करके नहीं दिये है लोग उने हार तोड़ मेहनत की है भात की जो समन लोग हैं, उन्होंने पत्थर अटाए हैं, जंगल अटाए हैं, तब ये खेत समतल किये हैं, एक-एक खेत को समतल करने में हजारो हजारो आदमियों की महनत है, तो उन्होंने खेत तोड़े, खेत बनाए, पत्थर अटाए, उसमें वो धान बोते हैं, तो जब पीज बोने का अफसव है, वहाँ धान बोय जा रहा है, और सिद्धत गौतम एक जामू के पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं, और खेत में काम चला है, 11 साल की उमर है, वो खेत में काम करें, कोई खाली बैठ तो रहेंगे नहीं, खेत में भी जाएंगे, खेत खलियान में ले जाते हैं, तो खेत में काम करने वाला है, जिसका फादर, जिसका पिता, जिसका जो वनसज है, जो खेत में काम कर रहा है, उसको क्या बोलेंगे, खेतिया बोलेंगे, तो वो किसान का और खेतिया का बेटा है, यानि कि पिता किसान है, तो वो खेतिया का है, कहीं कोई रा राजकुमार नहीं है, कहीं कोई राजकुमारिया नहीं है, नहीं कहीं कोई ऐसा कुछ बताया गया है, तो खेतिये को बाद में संस्काइज भासा में छेतिये बोलते हैं, तो छेत्रिये हो गया, खेत को छेत्र बोलते हैं, तो छेत्र हो गया, तो छेत्र फल हो गया, तो छेति बड़ा दरवार रहा है तो दरवार है कहां वो राजा के जो सी हनु जो उनके पिता का नाम था सी हनु माने होता है सेर जैसी ठोड़ी वाला हनु माने ठोड़ी होता है हनु से बाद मैं हनु मन्तु बना है यानि सेर जैसी ठोड़ी वाला सी हनु मन्तु तो जो सी हनु मन्तु तो राज आपस में कैसे बट रहा है, इसका कहीं कोई जिकर नहीं है, क्योंकि राज होगा तो जिकर होगा ना, उनका राज कास कैसे चलता था, कैसे उनकी पड़िया करती थी, कहीं कोई जिकर तो होगा, इतना बड़ा साहित्र बुद्ध का है, कहीं दो लाइन तो होगी, कि राजा का जो सुद्धोदन का राज था वो ऐसा था अमितोदन का राज ऐसा था उसके बाद में उनको टांसफर हुआ राज उनको मिला कोई राजगदी तो होगी कुछ मुद्रा होगी कुछ आदेस होगे कुछ किरिया कलाप होगा कुछ राज काज होगा कुछ चर्चा होग कुछ बटवारा होगा, कुछ जगड़ा होगा, कुछ राज में आसपास कहीं कोई दुस्पन होगे, कहीं कोई एक कुलू तो मिलता, यहां तो निल बटा सुनाटा है, जीरो बटा जीरो है, राज राज की कहीं पूरे सहते में कोई चर्चाइ नहीं है, तो जवजश्ती जवरिस्ती राजकुमार बना दिया, आप किसान के बेटे को राजकुमार क्यों बनाना चाहते हैं, आप इसके पीछे समझ ये भात को, तिक अगर गरीब आदमी का बेटा अगर IS बन जाए, तो IS बनते ही उसके पास में प्रशासनिक ताकत आ जाती है, सासन में निर्न लेने क एड्मिस्टेशन में डिशन लेने की पावर आ जाती है, तो वो पावर आने की वाए से, क्योंकि सिस्टम में उनको बहुत जादा पावर होती है, तो सारे लोग उसको अपना दामाद बनाना चाहते हैं, गरीब के लड़के को, जब तक वो गरीब है तब तक नहीं, मगर जब वो आईस बन गया है, तब उसको दामाद बनाते हैं, तो उसको बड़ा पैसा देते हैं शादी में, बड़ी गिफ्ट देते हैं, करुड रुपे की, और सब अपनी लड़के शादी अना चाहते हैं, ना उससे में काश्ट है और ना उससे में वनवेवस्ता है, कोई व पारिवार का चारो तरफ एक कौकस बन जाता है, गेरा बन जाता है, और वो जो आईस है, वो उसमें पूरी तरसर टैप हो जाता है, फिर वो उसको अपनी कल्चर में ढालते हैं, उसको आते हैं, बड़ी अचीजों का उसको भोग कराते हैं, और वो उनका आदी हो जाता है, और कोई उसके गाओं का या उसका रिस्दार अगर कोई मदद करने आता है तो उसको फिर वो हे दिश्टी दिखाते हैं किया रही तो निकम में लोग है देखो तुमने मेहनत की तुम तो आईस बन गए ये निकम में लोग है इन्होंने मेहनत नहीं की जो कार में चलते हो, नौक़ चाह कर तुमारे घर में आसपास है। ऐसा करकर उसको उसके गाउं से और उसके पुरे महले से, जहां उसको मदद करनी चाहिए, जहां से वो ağ पला बडा है, कुछ नहीं कर पाता आए उनका हो جाता है। और फिर उसके बच्चे भी गाओं में बापस नहीं जा पाते हैं, उसके बच्चे भी जहां उसकी शादी होती है, उसी साथ से उसको ढाल लेते हैं, बच्चों में अलगता है का वहवार आ जाता है, और उसकी संपत्ती, उसकी एजूकेशन, उसकी सिक्षार, उसका पोष्ट जो post बावा साब की बगत मिली है वो सारा-कसारा समाज के काम ना आके वो individual victim के काम आजाता है और वो IAS समाज के लिए zero हो जाता है जिसका सफना बावा साब ने देखा यही वो बात है जिससे जो किसान का बेटा बुद्ध है उसको राजा का बेटा बनाया गया क्योंकि राजा का बेटा बनेगा तो उसको राज घरानी तरह टीट करेंगे दिमाग में लोग दिमाग को ये रहेगा वो तो राजकुमार है राजा है तो उसको फिर अपने से नहीं जोड पाएंगे किसान जो लोग हैं वो अपने से नहीं जोड़ पाएंगे उसको जो राजा लोग हैं वो अपने से जोड़ेंगे और जब अपने से जोड़ेंगे तो फिर राज जैसा वेवार होगा फिर वो पट जाएगा लोगों के दिमाग में ये बात रहेगी ये तो बहुत उची हस्ती है हमारे तो किसी काम की नहीं है मगर अगर किसान को ये पता चले कि जो बुद्ध हैं वो किसान ही है और किसान के बलकुल भाई है किसान के लड़के हैं, किसान के पुत्र हैं और किसान ने इतनी बड़ी उपलब्धी है तो पूरी दुनिया के किसानों को फक्र होगा और पूरी दुनिया को किसान ही चलाते हैं तो उनसे इस्टेटस छीना गया है आप सोचिए भला कि उस जमाने में कहा कोई व्यक्ति को ये कहा गया कि ये जो सामने जा रहा है आज मु जो चला रहा है वो कहता है जी कि ये बिमार है और ये सब को आना है तो उसका दिमाग घूम जाता है ग्यारे साल की उमर में तो वो अपने खित में काम कर रहा है तो क्या आँक बंद करके काम कर रहा है क्या उसने आँक पर पट्टी लगा रख किया उस जवाने में काले चस आखों पर पट्टी लगा के और चस्मा लाएक कला के तुझे बाहर करनी देखना है पहली बाहर का जाएगा तब ही देखेगा तो कुछ तो सोचो भाई थोड़ा तो बुद्धी का इस्तमाल करो एक गाउं है कवीला है एक कपिल वस्तु है उसमें सब लोग मिलना जुलना है किसी घर बच्चा पैदा होता है तो खूब ठालियां बढ़ती है खूब खाना होता है खूब दावच होती है बच्चा आँक खोलता है तो सबसे पहले आसपास को माहूल को देखता है बच्चा रुपता कहा है अपते घर में और सद्धात जैसा बच्चा जो इतना गंबी रहा है शुरू से जो 11 साल की उमर में मेरिटेसिंग नहीं है, विपसनागले, साधनागले, बैठ जा जाता हो, वो कैसे नहीं जानेगा दुनिया को, अभी तो दुनिया को बहुत कुछ खोजना है शुरू से जिग्यासा होगी शुरू से जिग्यासु होगा, शुरू से पसंद पूछेगा तभी तो आगे खोज करेगा बच्चों की तो कहते नहीं के पूत के पाव पालने में दिखाए दे जाते हैं जब वो असित रिसी आये थे, असित इसी असित माने काला होता है, जब वो काला इसी काला जानकर आया था, जो डॉक्टर था एक तरह से और जो बच्चे के सारे सरीर को अवलोकन करके उसका पेक्षण करके, दिख्षण करके, इन्वेस्टिकिसन करके कहता है कि बच्चा पूरी तरश स्वस्थ है और ये स्वस्त बच्चा बहुत अच्छा काम करेगा क्योंकि इसके लक्षन सारे के सारे स्वस्त के मानकों पर पूरे उतरे हैं तो बच्चा वो रुकेगा कहां वो तो चलेगा वो तो दुनिया देखेगा क्योंकि दुनिया देखने के लिए तो उसमें लक्षन है सारे सारे इसलिए कुछ बात है क्योंकि आप धम को फॉलो कर रहे हैं, धम को देख रहे हैं तो पुरानी बात हैं जिन्होंने बनाई हैं अपने हिसाब से बनाई हैं आप पूरे परिद्रसर को सोच के समझ के देखिये कि क्या बताया गया और क्या हो सकता और क्या नहीं है रर किताबों में जो लिखा हुआ है वो कominay सब्जी के जोड़ी जाती है लोग लिखते समय अपनी बातें उसमें जोड़ देते हैं उसको देखना समझना बहुत जरूरी है बुद्ध ने तो दुनिया की आग खोली है बुद्ध ने तो सारी दुनिया में कितने दुनिया के लोग मानने वाले बुद्ध को जो किसी को नहीं मानता वो बुद्धिकीर फ्रॉस्पी को मानता है वो सबकी आँख खोलने वाला है वो दुनिया नहीं देखेगा कितना बड़ा मजाक है कितनी बड़ी बात है वो तो सबसे पहले देखेगा तो इसलिए इसमें थको दिवाग से निकाल दीजिए कि बुद्ध राजा के बेटे रहे हैं या राजकुमार रहे हैं या उनका कोई दरवार रहा है ये सब बेकार है जैसे वो देवदत की जो कहानी है वो बिल्कुल जूटी है बहार बेटे रहे हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है जैसे जह GIFT में बेज़ची चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ एकना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्चामे तम शरन गच्चामे धन्यवाद कहाँ बताते हैं भगवाद का है झाल गया घर जाइए झाल